प्रस्टावरी 7.2 का क्वेशन नूमर 8 क्लास 9 के लिए NCR की भूपका ही यह कोशन है और सब इस प्रस्पाला का इक्सरसाइच का अंतिम यह कोशन है जो की प्रमय है और प्रमय ने दिया कि दर्साइए की किसी संभावुत विभूज का प्रते कौन साधिली का होता है यह जो आप्यूटी दिया हुआ है वह इकुलेटर्ट ट्रैंगल है संभावुत विभूज है और संभावुत विभूज के बारे में इसके पिछले वाले आध्यावर्ट बिछले वाले क्लासों में हम लोग पढ़ चुके हैं पढ़ाए हम लोग तो आप लोग को जानते ही विभूज को बोइन जारेक बीठी के एकुलेंटर्ट ट्राइंगल है जिसी क्या सम गयुक्ति shrubtu बोलते हैं इसमें संभावुत बासम मतलब बराबर बाहु मतलब भुजा और त्रिभुज मतलब त्रिभुज बराबर भुजा त्रिभुज तो जिस त्रिभुज की सभी भुजाएं आपस में बराबर होती है उसे शमभाहु त्रिभुज करते हैं देखिए इसमें देखिए ये भुजा और ये भुजा और ये भुज होता है तो इसका ये भी हम लोग जानते हैं कि इसका प्रत्य कौन 60 डीवी का होता है अं अब इसे पैले वाले वीडियो में हम बताये कि को भी त्रिबू चुर्ण अगर बरावर भुजा होगा तो बरावर भुजा के सब को बरावर होते हैं ये बात इस से प्रमय कोशिट करने के लिए यह ज़ोरी है और दूसरा त्रिफुज के तीरों कुनों का योगफल एक 180 दिग्री होता है बस दो बातों को जानते हैं तो ये आसान तरीका से बन जाता तो चलिए हम इस्टार्ट करते हैं क्योंकि आसित्ति हम बनाये हैं इसको हम मान लेते हैं लिख लेते हैं माना की A, B, C एक सम्भाहूत्रिवूज हैं जब ये सम्भाहूत्रिवूज होगा तो क्या होगा इसलिए A, B, ठीक है माना की A, B, C एक सम्भाहूत्रिवूज हैं जब सम्भाहूत्रिवूज होगा तो क्या होगा सब भूजा क्या होगा बराबर होगा लिख सकते हैं इसलिए A, B, A, B, बराबर, B, C, बराबर, A, C लिख दिना है A, B, बराबर, B, C, बराबर, A, C यहां तक अस्वाच चच्चुकी सम्भाहूत्रिवूज है इसलिए भूजा बराबर होगा इसके बाद ये लिखते हैं हमें हमें सिद्ध करना है हमें सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना है? कोण A, बराबर कोण B, बराबर कोण C यानि कोण A, बराबर कोण B, बराबर कोण C यह तीनों जो है 60 डिग होना चाहिए प्रतिव कोण 60 डिग होना चाहिए यह हमको सिद्ध करना है अब सिद्ध करने के लिए बस प्रमाल की जलत होते है तो प्रमाल में क्या आएगा? कि बराबर भुजा के समु कौन बराबर होते हैं किसी तिल्गुज में बराबर भुजा के समु कौन बराबर होते हैं जो कि पिछले वाले वीडियो में बताया गया है तो यह क्या लेकिने प्रमाल में लिखेंगे? प्रमान में चुकी A, B बराबर A, C A, B बराबर A, C यानि बराबर हुजा हुआ उसके समुख कुन क्या होंगे? ये समुख कुन, ये समुख कुन बराबर होगा? इससे ये क्या होगा? A, कुन, B, बराबर कुन, C ये आपका समिकर्म एक मान दिजिए और रिजन में दिजिए बराबर हुजा के समुख कुन बराबर, बराबर हुजाओं के समुख कुन रिजन देना अनिवार ये है अगर रिजन देते हैं, तो इक्जाम में अच्छा नमबर दिजिता है ठीक है? जिस प्रकार से हम कि ये A, B, बराबर A, C हुआ तो ये कोन और ये कोन बराबर हो गया, इसी प्रकार अब देखिए इसको बराबर करेंगे A, B, बराबर B, C प्रकार अब देखिए A, B, बराबर A, B, बराबर B, C जब A, B, बराबर B, C होगा तो फिर ये कोन और ये कोन बराबर होगा यारी क्या ने देंगे? इसी लिए कोन A, बराबर कोन C ये समी करन 2 मान है और रीजन में उपर की तरह, डू लिए देते हैं, उपर की तरह निख लेना? ठीक है? इक्वेसन 1 में देखिए, इक्वेसन 1 में देखिए कि A बराब B कोन B बराबर कोन C और फिर क्या करता है कि कोन A बराबर C यानि दोनों को देखते हैं, तो हो जाएगा क्या? देखिए समी करन समी करन एक और दो से, देखिए गउर से देखिए, बराबर B के बराबर C है, और फिर कहता है, एक के बराबर C है, यानि दोनों को देखते हैं, तो सब बराबर होजाता है, कहने देखिए कोन A बराबर को बी बराबर को सी सब बराबर होगे एक और दूसरे और इसको हम मान लेखते हैं समीकरन ती यहां तर एक बार देख लिए गौर्ड देख लिजिए इक बार गौर्ड देख लिजिए अब क्या करेंगे अब यहां पर यहां पर अब अब कि घूज इसमें A B C में A B C में क्या नहीं सकते हैं कोल A जोड़ कोल B जोड़ कोल C क्या दी जोड़ कोल C और A जोड़ कोल B जोड़ कोल C बराबर क्या रिखेंगे और एक सोसीदी और यहीं इसमें लीजिए तरहँ कि भूज के तीनो कोनों का योग फर्स्स तीनो कोनों का योग इन आप देखेंगे आप किया करेंगे यहां पर गौर करने की बात है कि कोन एक को ऐसे ही लिखेंगे जोर कोन B के जगा पर कोण A ही लिखेंगी क्यों क्योंकि A बराबर B है B ये C है तो सब के बराबर हम A लिख सकते हैं जोर कोन क्या ते कोन A बराबर हो गया 180 जिगरी अब देखिए यहां से लिख देते हैं अब क्या हो गया को अब क्या हो गया आपको फिरी कोण ए बराबर एक सब अस्य की दिए यह पर यहां तक देख रहें जिए गोर्ष अब क्या करेंगे कि इसी लिए कोण ए बराबर क्या रही सकते हैं कोण ए बराबर लिखेंगे एक सब अस्य दिग्री बड़ा कितना थ्री कर जाएगा इसी दिग्री मतलों कर जाएगा यानि कि और एक आमादी कर देख आपका 60 दिग्री आप लिखेंगे समीकर एक में समीकर तीन से कर दिए अब इसी दिए समीकर तीन से क्या समीकर तीन में क्या गया क्या धिया बेखेंगे बलाबर कोण दिग्राबर को जी पराबर साटी raise सकते हैं क्योंकि यह बड़ावर स्टीदी कर लिए हैं तो यहीं हो गया आपका प्रूप्ट पी आर तो भी यहीं आपको चिंद्ध करना था अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू टेक कियर